हेलो दोस्तों, telecom guru यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। और आज का जो हमारा ये वीडियो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। ये क्रिस्टल जो सिस्टम होता है G16 है, गार्ड मतलब मीन्स गार्ड 16, गार्ड 32, यानी मीन्स गार्ड 64, गार्ड 128, गार्ड 256। That means कि ये जो सिस्टम है ये इसको हम कैसे flexible Numbering, flexible Numbering का मतलब होता है कि आपको अगर डिज़ायर्ड Extensions चाहिए, मतलब मीन्स कहीं पर भी आप होटल्स में लगाते हैं या किसी आप सोसाइटी में लगाते हैं या किसी भी आप अदर प्लेस पर लगाते हैं, तो इस सिस्टम में कैसे हम flexible Numbering को प्रोग्राम करते हैं, कैसे हम Extensions बनाते हैं। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन अगर आप इस कॉन्सेप्ट को बहुत ही अच्छे तरीके से समझना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस सिस्टम में क्या बेसिक फैसिलिटीज़ हैं। ये जो है एक प्योर Intercom system system है जो गार्ड सीरीज़ के नाम से आता है, जिसमें कि 16 चैनल यानी 16 Extensions, 32 Extensions, 64 Extensions और 128 Extensions एंड 256 Extensions और ऑनवर्ड्स। तो यानी ये एक पूरी एक कंप्लीट रेंज है जो कि एक सोसाइटी के लिए या फिर आप किसी भी अपार्टमेंट के लिए या फिर किसी भी आप फैक्ट्री के लिए जहाँ पर केवल आपको Intercom की फैसिलिटी चाहिए तो वहाँ के लिए बहुत ही सूटेबल सिस्टम है। ये स्मॉल रेंज में भी है, मतलब मीन्स 16 एक्सटेंशन से शुरू हो जाता है। उसमें डिफरेंट डिफरेंट मॉडल हैं, एक्सपेंडेबल मॉडल्स भी हैं। इसके अंदर जो बेसिक फीचर्स होते हैं, एक तो flexible Numbering है, यानी हम नंबर्स वगैरह को चेंज कर सकते हैं, कोई भी नंबर किसी को दे सकते हैं, चाहे वो सिंगल डिजिट हो या टू डिजिट हो, हम एक से लेकर छः डिजिट तक नंबर्स किसी को भी शेयर कर सकते हैं। यानी एक डिजिट, सिंगल डिजिट का भी नंबर कर सकते हैं, लेकिन सिंगल डिजिट में लिमिटेशन होती है कि अगर आपका एक्सटेंशन जैसे 16 है, 16 Extensions हैं, तो सिंगल डिजिट में आपका पॉसिबल नहीं है। सिंगल डिजिट में मैक्सिमम 10 नंबर कवर्ड हो सकते हैं। तो ये आपको थोड़ा सा विशेष ध्यान रखना है। और अगर आप जो है Extensions मान लीजिए आपको थर्टी टू Extensions हैं, तो डेफिनेटली आपको कम से कम दो डिजिट में एक्सटेंशन रखने पड़ेंगे, यानी दो डिजिट से लेके छः डिजिट तक आप किसी भी सीरीज़ का एक्सटेंशन रख सकते हैं। और इसमें अलार्म सिस्टम की फैसिलिटी अवेलेबल होती है, वेंडर अनाउंसमेंट की फैसिलिटी अवेलेबल होती है कि मींस अलार्म आप किसी भी पर्टिकुलर जैसे किसी होटल्स में लगाते हैं तो पर्टिकुलर टाइम का आपको अलार्म सेट करना है तो वो आप इसमें कर सकते हैं। तो जो बेसिक फैसिलिटीज़ होती हैं या जैसे कॉल पिकअप की फैसिलिटी होती है या ऑटोमेटिक कॉल बैक की फैसिलिटी होती है, ये सारी फैसिलिटीज़ इसके अंदर इनबिल्ट हैं। अलार्म अगर आपको रिपीटेड अलार्म चाहिए तो रिपीटेड अलार्म की फैसिलिटी अवेलेबल होती है। प्लस इसके अंदर जो है टॉक, मतलब अगर आप ने सिस्टम में टॉकिंग CLI का फीचर लिया हुआ है, यानी उसमें टॉकिंग CLI का आपका जो है फीचर इनेबल्ड है, तो आप उसमें नंबर्स भी पोर्ट नंबर के अकॉर्डिंग आप सुन सकते हैं कि किस पोर्ट नंबर पे कौन सा एक्सटेंशन नंबर है या किस एक्सटेंशन नंबर पे कौन सा पोर्ट नंबर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें सबसे पहले इसमें बेसिक पासवर्ड होता है, that is star eight nine double zero double zero. तो ये इसका जो मेन पासवर्ड है star eight nine double zero double zero. तो ये हम सबसे पहले शुरू करते हैं। देखिए Star eight nine zero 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 zero, तो एक बीप की साउंड आएगी। ये बीप की साउंड दैट मीन्स कि हम प्रोग्राम मोड में एंटर हो चुके हैं। अब इसके बाद सबसे पहले हम nine eight zero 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 इसको हम सिस्टम को इसको डिफ़ॉल्ट में कर देते हैं। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप डिफ़ॉल्ट में करेंगे तो ज़ीरो करके एग्जिट करना है, और डिफ़ॉल्ट में करने में आपकी जो flexible Numbering है वो वॉश आउट नहीं होगी, यानी जो अभी आपने नंबर्स बना रखे हैं वो नंबर्स एज इट इज़ रहेंगे। सिर्फ जो अदर फीचर्स हैं, जो भी आपने फीचर्स वगैरह एक्टिवेट किए हुए हैं, ये आपके डिफ़ॉल्ट हो जाएंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि हमें कैसे पता चले कि भाई कौन सा एक्सटेंशन नंबर, अब ये जो सीरीज़ है G22 या G16 है, इसमें extension numbers by default two hundred one से स्टार्ट होते हैं ऑनवर्ड्स। तो जो पहला पोर्ट होता है दैट इज़ जैसे 201 है सपोज, तो उसका जो पोर्ट नंबर होगा वो ट्रिपल ज़ीरो वन होगा, यानी दैट मीन्स कि ऑलवेज जो आपके पोर्ट नंबर्स होंगे वो 4 डिजिट्स में होंगे, यानी 4 डिजिट में होंगे। तो अब हम इसमें आ, सबसे पहला हमारे को जो फैसिलिटी होती है कि भाई अगर आप कहीं पर भी होटल में लगा रहे हैं तो Caller ID फैसिलिटी, तो Caller ID फैसिलिटी सबसे पहले आपको ऑन करना होता है। तो देखिए उसके ऑन करने के लिए हम प्रोग्राम आपको बता रहे हैं। स्पीकर आप ऑन करेंगे star eight nine zero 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 zero, पहले आप प्रोग्राम मोड में एंटर कर गए, और एंटर करने के बाद सबसे पहले आपको जो है इसको CLI इनेबल करने के लिए two one eight zero nine one, nine one से इनेबल और 9 अगर आप 2 करेंगे तो आपको डिसेबल हो जाएगी। इसके बाद सारे Extensions पे ऑन करना है आपको CLI, तो आप इसमें करेंगे 2 7 1, देन उसके बाद एक्सटेंशन नंबर। तो मीन्स यहाँ पर आप जैसे पूरी एक सीरीज़ भी दे सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आपको पूरी सीरीज़ देनी है तो आप यहाँ पे करेंगे 2 7 2, सपोज़ यहाँ पर हमने 16 एक्सटेंशन का सिस्टम लगाया हुआ है तो 0 0 0 1 यानी फर्स्ट पोर्ट, और लास्ट पोर्ट इज़ 0 0 1 6 जो अभी प्रेजेंटली है। अगर हम कार्ड लगा देते हैं तो ये बढ़ जाएगा, उसके बाद 1, तो यानी हमने 1 से लेके 16 तक एक्सटेंशन आपकी Caller ID हमने ऑन कर दिया है। तो दो प्रोग्राम इसमें हैं, 0 से हम एग्जिट कर जाएंगे। पहला प्रोग्राम जिसके अंदर की हमें सब CLI फैसिलिटी को इनेबल करना है सिस्टम के अंदर, तो उसके लिए आपको प्रोग्राम मोड में जाना है, यानी star eight nine double zero double zero, उसके बाद 218 091, तो इसके करने के बाद बीप की टोन आएगी, आप जो है उसमें Caller ID फैसिलिटी आपकी इनेबल हो जाएगी। इसके बाद आपको पर्टिकुलर जो Extensions हैं, जैसे सभी पर Extensions पे Caller ID फैसिलिटी चाहिए या किसी पर्टिकुलर एक्सटेंशन पे चाहिए, तो अगर पर्टिकुलर एक्सटेंशन पे चाहिए तो वो भी आप कर सकते हैं, और अगर आपको सारे Extensions पे चाहिए तो सिंपली आपको 272 And then the start port number in four digits. चार डिजिट में आपको जैसे कि अगर पहला पोर्ट नंबर है जीरो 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 वन और लास्ट पोर्ट नंबर है जीरो जीरो वन सिक्स, तो पहले जीरो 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 वन करना है, फिर उसके बाद जीरो जीरो वन सिक्स, उसके बाद वन कर देना है। तो वन करते ही आपकी ऑल Extensions पे Caller ID फैसिलिटी ओपन हो जाएगी। अब हम बात करते हैं flexible Numbering की। तो flexible Numbering इज़ बेसिकली अगर आपके System में टॉकिंग CLI फीचर अवेलेबल है तो आप उसका पोर्ट पोर्ट नंबर देने के बाद भी आप उसमें एक्सटेंशन नंबर निकाल सकते हैं और या एक्सटेंशन नंबर आप उसमें डाल के पोर्ट नंबर निकाल सकते हैं। तो इसके लिए जो कोड होता है, अगर आपको जो है पोर्ट नंबर चाहिए तो आप उसे कोड होता है प्रोग्राम बोर्ड में जाने के बाद star seven one six and उसके बाद जो flexible extension नंबर, जो भी आप एक्सटेंशन नंबर डालेंगे वो एक्सटेंशन नंबर डाल दीजिए, तो ऑटोमेटिकली अगर टॉकिंग CLI अवेलेबल है तो वो System आपको प्रोनाउंस करके आपको बता देगा। और अगर आपको flexible extension नंबर मालूम है तो आप पोर्ट नंबर भी निकाल सकते हैं, तो उसमें star seven one five and then port number, तो आप उसमें डाल के तो आपको एक्सटेंशन नंबर पता लग जाएगा कि भाई वो एक्सटेंशन नंबर क्या है उस पोर्ट नंबर का। अब हम बात करते हैं कि भाई कैसे आपको प्रोग्राम करना है। तो इसमें प्रोग्राम करने के लिए सबसे पहले हम एक एग्जांपल लेते हैं कि आपको ये हमारे पास यहाँ पे System G32 है जिसके अंदर की सोलह Extensions प्रेजेंटली कनेक्टेड है। तो इसमें हम एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं कि टोटल Extensions हैं सिक्सटीन, तो सिक्सटीन फर्स्ट थ्री Extensions यानी टू वन स्टार्टिंग आपकी मान लीजिए है टू ज़ीरो वन से, तो यानी टू ज़ीरो वन से टू ज़ीरो थ्री तक आपके एक फ्लोर पे हैं, थ्री ज़ीरो वन से थ्री ज़ीरो थ्री तक दूसरे फ्लोर पे, फोर ज़ीरो वन से फोर ज़ीरो थ्री तक थर्ड फ्लोर पे एंड फाइव ज़ीरो वन फाइव से फाइव ज़ीरो थ्री तक फोर्थ फ्लोर पे। तो ये आपके चार तो सीरीज़ यानी ये बारह Extensions हो गए। और उसके बाद आपके पास एक्सटेंशन सिंगल डिजिट में यानी फ्लोर पे आपको अगर सर्विस एक्सटेंशन आपको चाहिए तो नॉट नेसेसरी केवल एक ही सिंगल एक्सटेंशन आप रख सकते हैं, आप मल्टीपल एक्सटेंशन रख सकते हैं। यानी सेवन सिक्स, अब हमने एक सिक्स को एक्सटेंशन सिंगल फ्लोर पे दे देते हैं, एक को सेवन दे देते हैं, एक को एट दे देते हैं और एक को नाइन दे देते हैं। तो अब हम इसको प्रोग्राम करके आपको दिखाएंगे कि कैसे प्रोग्राम करते हैं। तो सबसे पहले जब भी आपको Extensions को प्रोग्राम करना है तो आप स्पीकर ऑन करेंगे, प्रोग्राम मोड में जाएंगे, star eight nine zero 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 zero, ठीक है। प्रोग्राम मोड में हम एंटर कर गए और प्रोग्राम मोड में एंटर करने के बाद सबसे पहले आप Extensions को वॉश करेंगे सारे क्लियर। तो उसके लिए three seven three is the code और उसके बाद जो जो है आपको पासवर्ड आप दोबारा इसमें करेंगे, देखिए three seven three zero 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 यानी ओल्ड पासवर्ड और फिर रिवर्स न्यू जो भी पासवर्ड है आपका उसको रिवर्स। तो ये हमने थ्री सेवन थ्री के बाद double zero double zero it is old password और उसके बाद हमने उसका उसी का रिवर्स पासवर्ड डाल दिया। तो अब हमारे Extensions इसमें ज़ीरो करके हम एग्जिट कर गए। तो अब हमारे Extensions इसमें क्लियर हो गए, कोई भी Extensions इसमें नहीं है अभी फ़िलहाल। तो अब इसको Extensions को अगर आपको बनाना है तो अब हम एक दो तरीके हैं इसमें Extensions बनाने के। एक तो है रेंज ऑफ Extensions। तो रेंज ऑफ Extensions का मतलब है कि, कि आप आप पूरी एक सीरीज़ है, जैसे सपोज़ आपको पता है 201 से लेके 203 तक हमारे फर्स्ट थ्री पोर्ट्स हैं, तो हम एक ही रेंज से डिफाइन कर सकते हैं, जिससे कि आपको तीन ऑल द थ्री एक्सटेंशंस या ऑल द फिफ्टीन एक्सटेंशंस या सारी सीरीज़ अगर आपको एक ही सीरीज़ में है तो हम उसको एक ही कमांड से कर सकते हैं। तो इसके अंदर जैसे आप प्रोग्राम करते हैं, देखिए star eight nine zero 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 zero, तो अब हमें हमें करना है कि सपोज़ कि थ्री सेवन टू, अब पहला एक्सटेंशन पहला पोर्ट है हमारा ज़ीरो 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 वन और उसके बाद हमें तीन एक्सटेंशन करने हैं तो ज़ीरो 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 थ्री और हमें कहाँ से स्टार्ट करना है टू ज़ीरो वन, तो हमने हैश, तो ये हमारा एक्सटेंशन यानी ज़ीरो पहले पोर्ट से लेके थर्ड पोर्ट तक वो एक्सटेंशन हमारे 203 तक हो गए। अब हम करेंगे थ्री सेवन टू, फिर हम उसके बाद करेंगे ज़ीरो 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 फोर से लेके और छठे पोर्ट तक ज़ीरो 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 सिक्स, और उसके बाद हमें एक्सटेंशन करना है थ्री ज़ीरो वन से स्टार्ट और लास्ट में हम हैश कर देंगे। तो, तो ये हमारे थ्री ज़ीरो वन से लेके थ्री ज़ीरो थ्री तक हो गए। अब उसके बाद फिर हम करेंगे थ्री सेवन टू, फिर हम करेंगे ज़ीरो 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 सेवन यानी सात नंबर पोर्ट से स्टार्ट और एंड पोर्ट है नाइन नंबर पोर्ट, और उसको हम करेंगे फोर ज़ीरो वन और फिर हैश। तो ये हमारे नाइन तक जो है फोर नंबर उस पोर्ट में चले गए। फिर हम करेंगे three seven two zero zero one zero से लेके ज़ीरो ज़ीरो वन टू तक आपके एक्सटेंशन आ गए। उसके बाद ये टाइम आउट हो जाता है, आपको जल्दी करना है। तो देखिए three seven two zero zero one zero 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 one two five zero one hash. तो टाइम का विशेष ख्याल रखना है क्योंकि टाइम लैप्स हो जाता है। तो अब देखिए अब हमें एक्सटेंशन थ्री सेवन थ्री, अब देखिए इसमें अब अब क्या है कि अब हमारे को ये तो हमारे हो गए रेंज ऑफ एक्सटेंशन जिसको हमें थ्री सेवन टू से प्रोग्राम करना है। अब हमें चार एक्सटेंशन ऐसे बनाने हैं जिसका कि एक्सटेंशन नंबर, पहले एक्सटेंशन का नंबर होना चाहिए सिक्स, दूसरे का सेवन, तीसरे का एट और चौथे का नाइन। तो अब हमें ये सिंगल डिजिट में चाहिए, तो इसके लिए हमें रेंज ऑफ एक्सटेंशन में जाने की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए हम इंडिविजुअली प्रोग्राम कर सकते हैं। तो देखिए हम इंडिविजुअली कैसे करते हैं। Star eight nine zero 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 program mode में एंटर कर गए, उसके बाद थ्री सेवन वन, ठीक है। अब पोर्ट नंबर है थर्टीन, तो जीरो जीरो वन थ्री और उसका एक्सटेंशन नंबर बनाना है हमें सिक्स और उसके बाद हम हैश कर देंगे, तो ये हमारा एक्सटेंशन नंबर सिक्स बन गया। अब हम करेंगे three seven one zero zero one four, इसको हमें बनाना है सेवन, तो हमने सेवन किया और हैश कर दिया, तो ये हमारा एक्सटेंशन सेवन बन गया। अब हम एट बनाते हैं, three seven one zero zero one five eight and then hash.
ये हमारा एट बन गया। फिर देन थ्री सेवन वन, फिर then zero zero one six जो कि हमारा लास्ट एक्सटेंशन है, और उसके बाद नाइन एंड देन हैश, तो ये हमारा नाइन बन गया। तो अब हम उसके बाद ज़ीरो प्रेस करके एग्जिट कर जाएंगे, प्रोग्राम से बाहर आ जाएंगे। अब हम डायल करके देखते हैं कि क्या हमारे एक्सटेंशंस जो हमने बनाए हैं वो बने हैं या नहीं बने। स्पीकर ऑन किया हमने टू ज़ीरो वन, देखिए ये रिंग रिंग जा रही है। टू ज़ीरो वन हमारा ही एक्सटेंशन है इसलिए वो उस पर रिंग नहीं जा रही है। अब अब हम देखते हैं three zero one, yes three zero one is also working. Three zero three जो हमने जो हमने बनाया है, अब हम करेंगे फोर ज़ीरो वन, देखिए फोर फोर की सीरीज़ भी बन गई हमारी। फाइव ज़ीरो वन, फाइव की सीरीज़ भी बन गई। अब हमने सिंगल डिजिट में बनाए हैं सिक्स सेवन एट एंड नाइन, ये हमने सिक्स किया, देखिए सिंगल डिजिट में भी एक्सटेंशन रिंग शुरू हो गया है सिक्स पे, तो ये जो कि हम फ्लोर वाइज दे सकते हैं सेवन, ये हमने दूसरे फ्लोर पे दे सकते हैं इस नंबर को। मतलब मल्टीपल आप एक साथ कॉम्बिनेशन भी यूज़ कर सकते हैं कि सिंगल डिजिट भी हो, डबल डिजिट भी हो। अब ये नाइन जो कि हमारा ये एक्सटेंशन है जो कि हमने जो हमने सिक्सटी नंबर, देखिए डिस्प्ले पे भी इसमें आ रहा है कि एक्सटेंशन नंबर टू ज़ीरो वन। तो इस तरीके से हम सिंगल डिजिट भी बना सकते हैं और एक साथ single digit, double digit, triple digit, four digit और फाइव डिजिट और सिक्स डिजिट भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसकी flexible Numbering को प्रोग्राम करते हैं और इसकी जो मैं डिटेल है आपको जो है डिस्क्रिप्शन में आपको शेयर कर दूंगा, तो आप उसे भी रेफ़र कर सकते हैं कि भी आपको इसकी flexible Numbering कैसे करनी है। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and press the bell icon. और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप इस तरह के हमारे जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं वो आगे आप और भी देख सकते हैं, जिससे कि आपको आगे फ्यूचर में इसका कुछ बेनिफिट मिल सके। Thank you.